Hello friends, welcome to this new lesson. हमने लास्ट लेसन में MODERN HISTORY हम कंटिन्यू करेंगे सीरीज़ को। लास्ट लेसन में हमने ट्राइबल अपराइ जो सिविल अपराइजिंग्स थी, हम अपराइजिंग पढ़ रहे थे अगेंस्ट ब्रिटिश गवर्नमेंट बिफोर 1857। ठीक है, तो हमने क्या पढ़ा था, हमने पढ़ी थी सिविल अपराइजिंग्स। तो इस लेसन में हम इस लेसन में हम देखेंगे एक ट्राइबल अपराइजिंग देखेंगे, जो ट्राइबल लोग थे उन्होंने जो रिवोल्ट किए वो देखेंगे। दूसरा जो किसानों ने जो किए, पीजेंट जो विद्रोह हुए वो देखेंगे। देखो ये जो इसके बारे में एक, एक मेन मेन कैरेक्टरिस्टिक बताता हूँ आपको, पीजेंट अपराइजिंग की पहले बताता हूँ। पीजेंट अपराइजिंग में आप एक बात ध्यान रखना, पीजेंट अपराइजिंग जो रेंट बढ़ा अगेंस्ट रेंट थी, जो भी किसान थे तो उनका जो रेंट, रेंट बढ़ा था, जो रेंट वो नहीं चुका पा रहे थे उन, उन उसके कारण हुई थी। उनसे जो इंडिगो की जो कल्टीवेशन करवाई जाती थी, उनसे ज़बरदस्ती कुछ भी बोला जाता था कि आप ये कल्टीवेट करो, वो उसका रीज़न था। और जो उनको कर्जा लेना पड़ता था लैंडलॉर्ड से, और वो भी हाई इंटरेस्ट रेट लगता था, वो जो उसको वो रिटर्न नहीं कर पाते थे, तो उसके खिलाफ भी था। ठीक है, तो ये सब आप चीज़ें ध्यान रखना। और इसमें ध्यान रखना एक कम्युनल एंगल भी था। कम्युनल एंगल क्या था कि बहुत से पीजेंट अपराइजिंग आप ऐसे देखोगे जो आप देखोगे कि मुस्लिम पीजेंट्स हैं और जो ज़मींदार हैं, जो लैंडलॉर्ड्स हैं, वो क्या हैं आपके हिंदू हैं। तो एक कम्युनल एंगल भी था, तो वो सब भी हम देखेंगे। तो हमारा देखने का तरीका क्या होगा, ट्राइबल अपराइजिंग और पीजेंट अपराइजिंग में हम क्या करेंगे, पहले पीजेंट मूवमेंट पढ़ते हैं। तो पीजेंट मूवमेंट हम किस तरह से देखेंगे कि हम उसको डिटेल में जहाँ ज़रूरत पड़ेगी वहाँ देखेंगे, नहीं तो हम जो है नाम ध्यान रखेंगे, कहाँ पे हुआ था ये ध्यान रखेंगे, उसके लीडर का नाम ध्यान रखेंगे, और एक रफली कि कब उसका टाइमिंग था वो हम ध्यान रखेंगे। ठीक है, तो आपको भी यही ध्यान रखना है, यही एग्जाम में पूछा भी जाता है। और ठीक है, तो देखो पहला क्या था आपका, जो पहला था वो था नारकेल बेरिया अपराइजिंग। नारकेल बेरिया अपराइजिंग। तो हम इसका सबसे पहले देखेंगे इसका टाइम पीरियड। तो टाइम पीरियड था 1831। उसके बाद हम देखेंगे कहाँ पे हुआ, तो ये आपका हुआ बंगाल में। इसका लीडर कौन था, तो इसका लीडर था आपका तित्तू मीर। तो ये भी वही था, इसमें मुस्लिम जो थे वो किस पीजेंट थे, और जो हिंदू थे वो लैंडलॉर्ड्स थे। ठीक है, ये आपको एक जनरल ध्यान रखना है। ओके, आगे आपका जो आएगा वो आएगा आपका पागल पंथी अपराइजिंग। ठीक है, पागलपंथी ध्यान रखना, ये भी इसका रीजन क्या था, कहाँ पे हुई थी ये, तो ये आपकी हुई थी, इसका रीजन था आपका बंगाल। ठीक है, टाइम पीरियड इसका 1825 से 1335 के अराउंड। ठीक, तो इसके लीडर कौन थे आप ध्यान रखना, करम शाह, करम शाह और इनका एक मतलब बेटा था टीपू। तो ये जो थे इनके लीडर थे, ज़मींदारों के विरुद्ध था, उन्होंने हाई रेंट देने से मना कर दिया था। ठीक है, इसको बड़ा वायलेंटली सप्रेस भी किया गया था। उसके बाद एक रिवोल्ट आएगा जो होगा आपका फराइजी। तो ये फराइजी रिवोल्ट ये भी देखो मेन रीजन जो थे ना आपके सब बंगाल में ही हुए थे, तो ये भी आपका कहाँ हुआ, बंगाल में हुआ। ठीक है, अच्छा उसके बाद ध्यान रखना इसमें कौन था, तो इसमें आपके एक तो थे दादू मियाँ और इनके जो बेटे थे शरीयत अल्लाह। बाद में ये मोमेंट जो मैंने आपको वहाबी मोमेंट पढ़ाया था, ये वहाबीज़ के साथ जाके मिल गए थे। ठीक है, उसके बाद जो अब मैं पढ़ा रहा हूँ वो सबसे आईएमपी है, जो है आपका मोपला अपराइजिंग। मोपला अपराइजिंग ध्यान रखना, ये साउथ इंडिया में हुई थी, केरला वाले एरिया में, और ये अराउंड 1836 से 1854 में हुई। फिर आप, हम मैं आपको बाद में भी ये रिवोल्ट पढ़ाऊँगा, ये अराउंड 1920 भी हुआ था। तो इसमें हुआ क्या था कि वही मुस्लिम किसान थे और अगेंस्ट हिंदू लैंडलॉर्ड, ये सब चीज़ें हुई थी। ठीक है, चलो उसके बाद अब हम देखेंगे हमारी ट्राइबल अपराइजिंग। तो ध्यान रखना ट्राइबल में जो मेन रीज़न वही था कि अंग्रेज़ों ने ट्राइबल लैंड जो कि अभी तक मतलब उसमें कोई इंटरफेरेंस नहीं होता था ट्राइबल के कल्चर में, उनके लैंड में, तो अंग्रेज़ वहाँ चले गए थे, इंटरफेयर तो किया वो अलग, उसके बाद उनकी लैंड पे उनसे रेंट मांगा तो वो ट्राइबल जो थे उन्होंने रिवोल्ट किया। सबसे जो एक आता है पहाड़िया रिवोल्ट, पहाड़िया रिबेलियन भी बोलते हैं, ध्यान रखना कहाँ हुआ था, राजमहल हिल झारखंड में हुआ था, राजमहल हिल्स झारखंड। जो टाइम पीरियड था 1778 के अराउंड। ठीक, इसी तरह से एक थी चुआर अपराइजिंग, तो जो चुआर अपराइजिंग हुई थी वो कहाँ हुई थी? बंगाल में हुई थी, ठीक है। इसमें जो लीडर थे वो कौन थे आपके? दुर्जन सिंह थे और आपके श्याम गंजन थे, ठीक। इसी तरह से हम देखेंगे कोल म्यूटिनी। तो कोल म्यूटिनी कब हुई थी? तो अराउंड 1831 हुई थी। कहाँ पे हुई थी? तो ये हुई थी झारखंड वाले एरिया में। आप देखो ट्राइबल जितने भी थे ना, ये छोटा नागपुर प्लेटू वाला एरिया जो था, जैसे ये आपका जो बिहार झारखंड, ये वहाँ पे बहुत ज़्यादा हुई हैं, ठीक है। तो ये आप ये थोड़ा ध्यान रखना। अभी मैं आपको संथल रिबेलियन पढ़ाऊँगा, ठीक है। कोल म्यूटिनी झारखंड में हुई थी और इसमें जो लीडर थे, ध्यान रखना कोल म्यूटिनी में जो लीडर थे वो नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, बुद्धू भगत। कैसे भी शॉर्ट ट्रिक बनाओ, कुछ भी करो, पर इसको ध्यान रखना। सीधे सीधे क्वेश्चन आता है, Buddhu Bhagat was associated with which uprising या विच म्यूटिनी, तो आंसर होगा कोल म्यूटिनी। और कौन सा एरिया था वो? झारखंड वाला एरिया था, रांची सिंहभूम का। इसके बाद एक रिवोल्ट जो रिवोल्ट हुआ था संथल रिबेलियन। आप यूट्यूब पर टाइप करोगे तो आपको बहुत इसकी बहुत ज़्यादा मूवीज़ भी हैं इसके ऊपर। तो संथल एक ट्राइब थी, ये वही रीजन है जो आपका बिहार झारखंड वाला रीजन था। तो इसमें वही हुआ था कि ट्राइबल लैंड पे कब्जा कर लिया था, फिर उनसे टैक्स वसूला गया, इस तरह से हुई राजमहल हिल छोटा नागपुर प्लेटू वाला जो एरिया था वहाँ पे, तो वही इनसे हुआ। फिर क्या हुआ था, इनके एक लीडर थे सिद्धू और कानू, सिद्धू एंड कानू। तो इनमें से जो सिद्धू थे वो उनको तो गॉड मानते थे ये संथल लोग। तो इन्होंने बोला कि अब ईश्वर का ही जो है, ईश्वर का फरमान है, हमको ब्रिटिशर्स का जो, जो है अन्याय है वो अब नहीं सहना है और इनके खिलाफ लड़ना है। तो दस हज़ार संथल, दस हज़ार संथल जो है अंग्रेजों के खिलाफ लड़े थे और इनको एक रीजन से तो भगा भी दिया था। लेकिन वही रीज़न था, ये तो इन जो संथल लोग थे इनके पास तो सिर्फ धनुष था, बो एंड एरो थी, लेकिन जो आपके ब्रिटिशर्स थे उनके पास काफ़ी ज़्यादा मॉडर्न आर्ट आर्टिलरी थी। तो इस कारण ये जो रिवोल्ट था वो सप्रेस हो गया। लेकिन ये रिवोल्ट बहुत जो जित-, दूसरे जितने भी TRIBAL REVOLT हैं उनमें संथल रिबेलियन बहुत ज़्यादा फेमस है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, सिद्धू और कानू का नाम ध्यान रखना। इसी तरह से एक अपराइजिंग है कोया रिवोल्ट। तो कोया रिवोल्ट का बस आप रीजन ध्यान रख लो कि कहाँ पे हुआ था। तो कोया रिवोल्ट आपका जो हुआ था, टाइम पीरियड ध्यान रखना, संथल रिबेलियन का टाइम पीरियड ध्यान रखना 1855-56। कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि कौन सा ऐसा रिबेलियन था जो जस्ट बिफोर 1857 हुआ था, ठीक है। बाद में इसने 1857 के रिवोल्ट में भी एक, एक उसको मोटिवेट किया, ठीक है। तो ये 1855-56 जस्ट बिफोर 1857 संथल रिबेलियन हुआ था, अगर कोई पूछेगा आपसे तो ध्यान रखना। तो कोया रिवोल्ट का जो हुआ था वो आपका कब हुआ था, 1840, टू 1862 के अराउंड हुआ था, लेकिन बाद में एटीन एटीज़ में भी हुआ था। ठीक है, तो ये आपको दिमाग में रखना है कहाँ पे हुआ था, इसका रीजन था आपका आंध्र प्रदेश। ठीक, उसके बाद एक जो है वो भी बड़ा एमपी है, रामोसी राइजिंग। तो रामोसी राइजिंग में सबसे पहले हम देखेंगे इसका टाइम पीरियड, तो 1822 1829 उस इस बीच में हुआ था, बाद में भी 1840s के अराउंड भी ये हुआ था। ठीक है, कहाँ पे हुआ था तो ध्यान रखना ये वेस्टर्न घाट्स में हुआ था। और ये रामोसी जो लोग थे ट्राइबल थे, जब मराठा यहाँ गवर्नमेंट थी वेस्टर्न घाट में, तो मराठा गवर्नमेंट के टाइम तो ये शांति में थे, अपना काम अच्छे से करते थे। लेकिन जब 1818 के बाद जो एंग्लो मराठा वॉर हुई 1818 में, उसके बाद जो गवर्नमेंट चेंज हुई, ब्रिटिशर्स आए, ब्रिटिशर्स का एडमिनिस्ट्रेशन रामोसी लोगों को नहीं जमा और उन्होंने रिवॉल्ट किया। ठीक है, सप्रेस कर दिया गया इसको भी। इसके एक लीडर हैं, उनका नाम जरूर ध्यान रखना, चित्तूर सिंह। चित्तूर सिंह, ठीक है, I hope आप ध्यान रखोगे। खांसी अपराइजिंग, खांसी अपराइजिंग नाम से ही आप समझ सकते हो कहाँ पे हुई, तो ये नॉर्थ ईस्ट में मेघालय वाला रीजन था, वहाँ हुई थी। तो अभी अगर उस टाइम तो वो बंगाल का ही हिस्सा था तो बंगाली उसको बोलेंगे। ठीक, अराउंड ये कब हुई थी तो ये ध्यान रखना आप एटीन थर्टीज़ में हुई थी। ये सारे रिवॉल्ट ना एटीन ट्वेंटीज़ एटीन फिफ्टीज़ के अराउंड ही हुए थे। तो मेन कई बार अब जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आते हैं ना तो उसमें डेट बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है डेट में, तो आप थोड़ा ध्यान रखना कि ये जो अपराइजिंग हुई थी ये 1800 से 1850 के बीच में ही हुई है। ठीक है, तो ये थोड़ा सा आप दिमाग में रखना। एक आपका अपराइजिंग थी सिंगपोस अपराइजिंग, तो ये आपकी वही नॉर्थ ईस्ट में हुई थी, आसाम बर्मा बॉर्डर पे, आसाम बर्मा वाला जो एरिया था वहाँ पे हुई थी। इसके एक लीडर थे निराग पीरू, निरांग पीरू, तो ये जो है इसके रीजन थे। ठीक, तो अभी एक बार फटाफट रिवीजन करेंगे, उसके बाद एक और फैक्ट आपको मैं बताऊंगा। तो हमने अभी ट्राइबल, सबसे पहले हमने क्या पढ़ा, सबसे पहले हमने पीजेंट अपराइजिंग पढ़ी थी, उसमें हमने पहले पढ़ा नारकेल बेरिया अपराइजिंग। तो नारकेल बेरिया पहले तो मुझे एटीन थर्टीज़ में हुई, बंगाल में हुई, लीडर थे इसके तित्तू मीर। ठीक है, Muslim peasant versus Hindu landlords. Pagalpanti इसके बारे में पढ़ेंगे, ये भी बंगाल 1825-35 के बीच में हुई। ठीक है, इसके लीडर कौन थे, करम शाह और उनके बेटे टीपू।
फेरेजी रिवोल्ट बंगाल में, बाद में वहाबी से मिल गए थे, ठीक है, मुस्लिम पीजेंट्स थे, दादू मियाँ, शरीयत अल्लाह, ये इसके लीडर थे। चलो ये भी आपकी वही जो वहाबीज़ का जो टाइमिंग था उसी अराउंड हुई। आपने वहाबीज़ देखा होगा कि मैंने पढ़ा था आपको 1830 61 इस बीच चलता रहा। तो जो फराजीज थे वो भी 38 ये इस अराउंड चलता रहा। तो टाइम पीरियड सेम ही है, बाद में फराजी जो थे वहाबीज़ के साथ मिल गए थे। मोपला अपराइजिंग साउथ इंडिया में हुई थी, ध्यान रखना, ठीक है, ये जगह का नाम है मोपला। तो केरला में हुई, ये टाइम पीरियड है, मैंने बताया मुस्लिम पीजेंट थे, हिंदू लैंडलॉर्ड थे। TRIBAL REVOLT हमने पढ़ा, तो ट्राइबल में पहाड़िया विद्रोह, ये मेनली जो थे छोटा नागपुर प्लेटू राजमहल हिल वहीं हुए। राजमहल हिल 1778, बहुत पहले हो गया था ये, जब सन्यासी विद्रोह हुआ था ना तब की बात है। चुआर अपराइजिंग बंगाल, दुर्जन शाह, श्याम गंजन, ये इसके लीडर थे। कोल म्यूटनी, कोल बुद्धू, ओ ओ से ध्यान रख लो, कुछ भी करो, ठीक है। एटीन थर्टीज़ में हुई झारखंड में, बुद्धू भगत इसके लीडर थे। देखो एक, एक अपराइजिंग और हुई थी, मैं आपको बताना थोड़ा सा भूल गया, मुंडा अपराइजिंग। तो ये मुंडा अपराइजिंग ये भी वही बिहार वाले रीजन में ही हुई थी, ठीक है, छोटा नागपुर वाले रीजन में हुई थी। इसका एक लीडर था, इनके लीडर थे बिरसा मुंडा। तो बहुत फेमस ट्राइबल हैं, भगवान माना जाता था इनको भी। 15 नवंबर को इनका बर्थडे आता है, जिसको झारखंड, मध्य प्रदेश, बहुत सारी स्टेट सेलिब्रेट भी करती हैं, ठीक। तो छोटा नागपुर रीजन को ध्यान रखना, ठीक है। अलग-अलग टाइमिंग इसकी एटीन, 1899 में भी हुआ, ट्वेंटीज़ में भी हुआ, एटीन थर्टीज़ में भी हुआ। तो इसका ऐसे टाइमिंग पे कोई क्वेश्चन नहीं पूछेंगे, बस आप ये ध्यान रखना बिरसा मुंडा, मुंडा अपराइजिंग, छोटा नागपुर रीजन, ये ध्यान रखना बस। मुंडा अपराइ-, मुंडा अपराइजिंग छोटा नागपुर रीजन में हुई थी। संथल रिबेलियन वही बिहार, राजमहल हिल्स, ठीक है, just before the revolt of 1857 ये हुई थी। Sidhu and Kanhu were the leaders of Santhal rebellion. Koya revolt 1840-62 में हुई थी, ये ध्यान रखना थोड़ा सा आंध्र प्रदेश में हुई थी, ठीक है। देखो एक सिप-, उसके बाद हमने ये रामोसी अपराइजिंग भी देखी, वेस्टर्न घाट्स, चित्तूर सिंह इसके लीडर थे, ये इसका टाइम पीरियड था। खासी अपराइजिंग तो बंगाल नॉर्थ ईस्ट में हुई, सिंह पोस्ट भी वहीं आसाम बर्मा, नाम से थोड़ा समझ में आता होगा खासी तो खैर खारो गारो खासी जयंतिया हिल मेघालय में है, तो आप उससे समझ सकते हो। सिंह पोस्ट, ठीक है, अरुणा वो आसाम वाला एरिया, नॉर्थ ईस्ट वाला एरिया, वहाँ पे हुई थी। निरांग फीडो इसके रीजन थे, ए, इसके लीडर थे, ठीक है। तीरथ सिंह, खासी अपराइजिंग में कोई लीडर पूछेगा ना, बता देना तीरथ सिंह।
देखो आखिरी बता रहा हूँ, सिपाही म्यूटनी आपने पढ़ी है। सिपाही म्यूटनी बहुत से लोग बोलते हैं 1857 का रिवोल्ट सिपाही एक म्यूटनी थी, लेकिन ऐसा नहीं था कि वो तो एक बहुत बड़े लेवल पे हुई थी। एक म्यूटनी हुई थी 1806 में, जिसको हम बोलते हैं Vellore mutiny. Vellore south India में एक जगह है, वहाँ पे 1806 में हुई थी। सिर्फ यही बता रहा हूँ आपको, बाकी नहीं बताऊंगा। ये बताने का मकसद ये है कि ये पहली सिपाही म्यूटनी थी, ठीक है। सिपाहियों ने विद्रोह कर दिया था। रीज़न क्या था देखो मैं बताता हूँ। अंग्रेजों की सेना में हिंदू भी थे, मुस्लिम भी थे। तो हिंदुओं को इन्होंने टीका लगाने से मना कर दिया था कि सर पे आप टीका नहीं लगाओगे। उनके जो रिलीजन से इंटरफेरेंस की थी, रिलीजन में उनके इंटरफेयर किया था। मुस्लिम लोगों को बोला था कि आप जो है बियर नहीं रख सकते, बियर्ड नहीं रख सकते, ठीक है। तो ये रीज़न हो गया था। उसके बाद इन ये जो मुस्लिम थे वो उनकी एक अलग सर पे पगड़ी पहनते थे, हिंदू थे वो अपनी अलग पगड़ी पहनते थे। दोनों को मना कर दिया गया था कि आप ऐसा कुछ नहीं करोगे और हम जो टोपी देंगे, अंग्रेज़ों की टोपी, वो आप पहनोगे। इसी कारण वेल्लोर म्यूटिनी हुई थी, ठीक है। ये जो म्यूटिनी थी इसने 1857 रिवोल्ट के टाइम ये चिंगारी थी जो 1857 में भड़की पूरी तरह से, ठीक है। तो इस तरह से ये हुआ। तो फ्रेंड्स ये हमने अपराइजिंग सारी ख़त्म करी। अब हम जो पढ़ेंगे वो हम पढ़ेंगे रिवोल्ट ऑफ 1857। उसके बाद हम पढ़ेंगे कुछ रिवोल्ट पढ़ेंगे जो 1857 के बाद में भी हुए। They were very interesting. 1857 का रिवोल्ट भी अपने आप में बहुत इंटरेस्टिंग है, पढ़ने लायक है। फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस मैं भी इसको मानता हूँ, ठीक है। तो हम पढ़ेंगे। प्लीज़ फ्रेंड्स आपके फीडबैक दें, आप देख रहे हैं लेक्चर्स, मुझे पता लग रहा है, पर प्लीज़ फीडबैक दें, मुझे बिल्कुल पता नहीं लग रहा कि आपको लेक्चर्स कैसे लग रहे हैं। प्लीज़ फीडबैक दें हमारी टीम को ताकि हम और इम्प्रूव कर सकें। Okay, thank you so much.